नमस्कार भाइयों, मैं राजस्थान गोट फार्म ओनर जय तोषिक बोल रहा हूँ। मेरा फार्म अजमेर में ही है, अजमेर बाईपास से आठ किलोमीटर की दूरी और है रेलवे स्टेशन से सोलह, पंद्रह, सोलह किलोमीटर की दूरी पे। तो ये लोट लाया हूँ, ये सिरोही नस्ल के बकरे हैं जो इसमें कस्सी बकरे हैं, अदंत है सारे, इसमें कोई दाती बकरा नहीं है, अदंत है। ये मुंडे बकरे ज़्यादातर डिमांड में रहते हैं, मुंडे बकरे चाहिए। सिरोही में सींग वाले और मुंडे दोनों आते हैं, जिसकी चॉइस होती है कि भाई मुंडे चाहिए तो मुंडे का। आप मैं मैं सैंपल के तौर पर आपको दिखा रहा हूँ क्वालिटी, शाइनिंग वाले बच्चे हैं सारे और अच्छी ग्रोथ पे है। और ये सारे बच्चे अदंत और कस्सी है। इसके अंदर लगभग अंडू भी एक दो पीस अंडू होंगे, बाकी कस्सी बच्चे। तो सिरोही ब्रीड आप देख सकते हो ज़्यादातर डिमांड पे रहती है। तो ये नस्ल के बच्चे अच्छी ग्रोथ भी करते हैं। इस ग्रोथ के मैंने दो दांत पे बकरे का वेट भी बताया था कि भाई अस्सी के जी वेट भी पकड़ लेता, अच्छी ग्रोथ रहो तो अच्छी ग्रोथ हो। अच्छी ग्रोथ के लिए क्या खान पीन हो, मैंने इसके मेरे इसका भी वीडियो बनाया हुआ आप देख सकते हो। और क्वालिटी देखिए मुंडे बकरों की, सिरोही में कितनी अच्छी क्वालिटी, शाइनिंग देख ली आप बच्चों की। ये क्वालिटी के बच्चे आपको रेट में मैं बताऊंगा, एक नंबर ब्रीड के अंदर क्वालिटी के अंदर है सारे बच्चे शाइनिंग वाले हैं। तो शाइनिंग स्पॉट्स देखो, दो कलर आती है सिरोही में। वैसे सिरोही का कलर एक तो चॉकलेटी आप देख रहे हो और एक स्पॉट धब्बे वाला, ये दो कलर आते हैं, ठीक है। अगर ये सारे कस्सी बच्चे हैं, देखिए ये कस्सी किया हुआ है, ये चाबी से किया हुआ है, गल गए हैं। कोई पत्ती से भी किया जाता है, जैसे चीरा लगा के निकाल भी लिया जाता है, या चाबी से किया जाता है, पंच किया जाता है। और ये अदंत है, देख लीजिए, अभी तो दांत नहीं किया बच्चे ने, अभी तो अदंत बच्चा है। क्वालिटी अच्छा मिल जाएगा, आप ऑर्डर पे बुकिंग के साथ हो। ये आपको 260 से 300 रुपये के जी तक के बकरे हैं। जैसी आपकी रिक्वायरमेंट, जैसी आपकी क्वालिटी, जैसी आपकी चॉइस होगी, उसी हिसाब से रेट है और क्वांटिटी के हिसाब से। वो बकरे आप खुद देख सकते हो खूबसूरती के बारे में कैसे है। ये भी कस्सी बच्चे हैं, तो ये खस्सी किए हुए हैं, रेडी है। अगर आपको खस्सी का डिमांड हो तो खस्सी भी ले सकते हो, अंडू भी ले सकते हो। अंडू थोड़ा कम रेट पे पड़ेगा, खस्सी थोड़ा महंगा पड़ेगा, ठीक है भैया। मैंने बताया कि 260 से 300 रुपये के जी तक के बकरे हैं इस क्वालिटी के हिसाब से, जैसी डिमांड हो और जैसी आपकी रिक्वायरमेंट हो। ये भी मुंडा बच्चा है, ये देख लीजिए। इनका वेट मैं बता दूँ, बड़ा बच्चा है कोई तीस पैंतीस के जी की या कोई पच्चीस तीस के जी का, ये बच्चा मान लो अट्ठाईस तीस के जी का बच्चा है, आप इन देख लीजिए तीस के जी अट्ठाईस तीस के जी बैठ जाएगा, क्योंकि इसका भरे हुए बच्चे, कस्सी किए हुए बच्चे हमेशा वजन रहता है, क्योंकि कस्सी करने के बाद उनका वेट बढ़ने लग जाता है, वेट गेन होने लग जाता है, ठीक है। वो छोटा भी रहेगा लेकिन वेट गेन होने की चर्बी शाइनिंग रहती है ना, तो वो बच्चों में वेट रहता है, ठीक है। तो आप अगर कोई नया फार्मिंग भी कर रहा है तो मेरा सजेशन यही है कि आप कम से कम चार पाँच महीने से बच्चे उससे ही स्टार्ट करें। बहुत सौ कि मेरा कॉल आता है कि मुझे दस किलो आठ किलो के बच्चे चाहिए। देखो भैया, देने के आपके रिक्वायरमेंट के अनुसार मैं दे भी दूंगा, अगर आपको उसमें कोई लॉस हो तो वो मेरी जिम्मेदारी नहीं। बहुत सारी रिक्वायरमेंट यही कहते हैं कि मुझे आठ दस किलो के ही बच्चे चाहिए। भाई देखो, ये समझाना बार बार समझाता हूँ कि भाई आठ दस किलो को ले लोगे, लेकिन जब आपको जब ये बच्चे में मुसीबत का सामना करना हो कितना के फ़ार्मिंग चल नहीं पाओगे। आप जितना नया स्टार्टिंग करोगे, अगर बच्चे इतने छोटे लोगे दूध पीते, बिना दूध के बच्चे कभी भी सक्सेस नहीं होते हैं। ये हर फार्म वाला और हर कोई भी जो रहेगा वो ये ज़रूर बताएगा भैया इतने छोटे से स्टार्ट करो। लेकिन कोई रिक्वायरमेंट करता है तो बना के देना पड़ता है, तो वो भी ले सकते हो आप आठ दस किलो के भी, ठीक है। और क्वालिटी आप खुद ये वीडियो इसीलिए बनाया कि आपको Sirohi bread की क्वालिटी दिखाई जाए, कैसी शाइनिंग होती है, कस्सी बच्चों का वेट, अंडू में वेट कम होता है, कस्सी में वेट ज़्यादा होता है, क्योंकि कस्सी करने के बाद बच्चों की डाइट भी अच्छी हो जाती है, डाइट अच्छी होती है तो वो डाइट के हिसाब से बन भी जाते हैं। अब आपको बारे में बताऊँ ये कि बच्चे डाइट रहती है तो डाइट आप के लिए मैंने वीडियो अलग से बनाया हूँ, मेरा इसी चैनल पे आप वीडियो देख लीजिए। Sirohi bread का फीड के बारे में बताया तो वो खिला सकते हो, अभी सर्दी के हिसाब से बढ़िया है, जितने बच्चों को खिलाओगे उतनी शाइनिंग रहेगी। और एक ईद के बच्चों को तो डाइट अच्छी भी रहती है, ज़्यादा ज़्यादा भी हाई भी नहीं रहती, नॉर्मल सी है, जिससे बच्चे आराम से यहाँ पे राजस्थान अजमेर अच्छे बन जाते हैं ब्रीड बच्चे बकरे। और ये वेट है एक साल के अंदर या तेरह महीने के अंदर सत्तर अस्सी के जी वेट पकड़ लेते हैं Sirohi bread में कस्सी किए हुए बच्चे। और ऐसी शाइनिंग वाले बच्चे अगर किसी भाई की रिक्वायरमेंट हो तो मुझसे कांटेक्ट करके या व्हाट्सएप नंबर पे बुकिंग करवा सकते हो या फार्म विजिट करके ऑर्डर बुकिंग करवा के भी माल ले सकते हो। लेकिन ये है कि थोड़ा बहुत किसी भाई को चाहिए तो आप खुद फार्म विजिट करके ले सकते हो। और जितना थोड़ा कम लोगे तो भैया हाई रेट होगी, ज़्यादा क्वांटिटी में लोगे तो कम रेट कर दिया जाएगा। लेकिन दो सौ साठ से तीन सौ रुपये के जी तक के अंदर रहेगा बच्चे। जैसी शाइनिंग जैसी क्वालिटी आप मांगोगे कि मुंडे चाहिए सींग वाले चाहिए तो इस हिसाब से मिल जाएंगे। कस्सी चाहिए या अंडू चाहिए वो आप पे डिपेंड आपके क्या रिक्वायरमेंट हो। और अगर कोई भाई फार्मिंग के लिए स्टार्टिंग करे या कुर्बानी के लिए बकरे पालना चाहता है तो ले सकता है, या बकरियों से स्टार्टिंग कर चाहता है सेकंड टाइम या थर्ड टाइम की बकरियाँ बड़ी साइज़ की बकरियाँ लेके। देखो बकरियों में फ़ायदा भी है क्योंकि बच्चा देती है तो बच्चे भी निकल जाते हैं। कम से कम बच्चा तीन हज़ार पच्चीस सौ का तो बिकता है छोटे छोटा बच्चा, क्योंकि इतने छोटा ही रहता है। और अगर आप दूध छोड़ा हुआ बच्चा लोगे तो चार पाँच से पाँच हज़ार तक बच्चा मिलेगा, चार पाँच हज़ार का दूध छोड़ा हुआ। इससे दूध छोड़ा हुआ बच्चा आप मान के जाइए जो भी भैया फार्मिंग कर रहा है तो मैं, मैं मेरा ये रहेगा कि भैया दूध पीते बच्चे कभी भी फार्मिंग के लिए स्टार्टिंग मत कीजिए, लो सिखाओगे नुकसान ही रहेगा। और वो बच्चे ले भी लोगे तो ऐसी शाइनिंग या इतनी ग्रोथ नहीं हो पाएगी उनकी, जैसा आप इस बच्चे में देख रहे हो। क्योंकि दूध पीते बच्चे की ग्रोथ दूध की सर निर्भर करती भी है। दूध अगर नहीं मिलेगा, अगर उससे फीड मिलने लग जाएगा तो वो कमज़ोर हो जाएगा, वो इसका हाइट और इसकी वो वेट इतना नहीं बढ़ पाएगा जितना। अगर आप बच्चा लेना चाहते हो तो पाँच छः महीने से चार महीने से स्टार्टिंग करिए, जितनी दूरी हो उतने बड़े जे बच्चे से स्टार्टिंग करोगे तो आपको फार्मिंग में सक्सेस हो पाओगे। देख लीजिए Sirohi bread में माल, अगर किसी को रिक्वायरमेंट हो ऐसी।
यहाँ का अंडा खा ले बा। ला। तो पातड़ी है। नहीं पपाड़ है। नहीं खा ले भी तो सामने जब खा ले।